Good morning class, how are you all. आज हम बात करते हैं, अगर आपको कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए तो आप उसको कैसे हैंडल करेंगे, आप, आप उसको किस तरह से उस, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी से, उस जिम्मेदारी से, मतलब किस तरह से हैंडल करके अपनी समझदारी दिखाएंगे, अपनी बेवकूफ़ी दिखाएंगे, किस तरह से आप ट्रिक्स लगाएंगे, आइडियाज़ यूज़ करेंगे उस सिचुएशन को, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को हैंडल करने के लिए। तो आज हम पढ़ते हैं पार्ट सात, सचिन की समझदारी। इस पार्ट में हम जानते हैं सचिन को क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली और उसने उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को कैसे निभाया। ओके, पार्ट सात, सचिन की समझदारी। सचिन उठो, मुझे बाजार जाना है, गोलू का ध्यान रखना, कहते हुए माँ घर के बाहर चली गई। मतलब माँ ने सचिन को उठाया, सचिन सो रहा था कि तुम उठो, मुझे बाजार जाना है, बाजार मतलब मार्केट, और तुम गोलू का ध्यान रखना। गोलू कौन है? सचिन का छोटा भाई है। ये कहते हुए माँ, माँ बाहर चली गई। ये देखो सचिन सो के उठा है, ये इसका छोटा भाई सो रहा है और ये माँ बाहर जा रही है। सचिन आंखें मलते हुए उठा। ये देखो यहाँ पे आंखें मलते हुए सचिन उठ रहा है ना। उसे छुट्टी वाले दिन घर पर बैठना बिल्कुल पसंद नहीं था। किसे? सचिन को। छुट्टी वाले दिन उसकी माँ मार्केट गई है तो फिर उसको घर बैठना पड़ेगा, पर भाई का ध्यान रखना ज़रूरी था। भाई भी तो छोटा है ना, उसका ध्यान रखना भी इम्पोर्टेंट है, अदरवाइज वो चोट लगवा लेगा या फिर कुछ और प्रॉब्लम हो जाएगी। उसने गोलू की तरफ देखा, कितना प्यारा भाई है मेरा। उसने क्या सोचा, मेरा भाई कितना प्यारा है। तुम सबको भी अपने भाई बहन छोटे छोटे प्यारे लगते हैं ना। झूले में सोया कितना मासूम लग रहा है। मासूम मतलब भोला भाला, इनोसेंट सा। सचिन ने सोचा और मुस्कुरा दिया। सचिन ने सोचा और वो मुस्कुरा दिया। अपने भाई बहनों के बारे में सोचते हो तो आपके फेस पे छोटी सी एक स्माइल आ जाती है ना, बिना दांत दिखाई वाली जो स्माइल होती है। एक तो आप हंसते हो इसमें आपके टिथ नजर आते हैं, ये स्माइल होती है इसमें आप हल्की सी स्माइल देते हो बिना टिथ शो किए। सचिन ने टीवी चला दिया। क्या किया सचिन ने? टीवी चलाया। वह टीवी देख ही रहा था कि उसे रोने की आवाज़ सुनाई दी। टीवी देखते हुए क्या हुआ, उसको रोने की आवाज़ सुनाई दी। कौन रो रहा होगा बताओ आप, कौन रो रहा होगा? सचिन तो रोएगा नहीं, फिर कौन रोया होगा? उसका भाई। उसने झूले की ओर देखा। झूले में गोलू सो रहा था ना, गोलू उठ चुका था और रो रहा था। गोलू उठकर क्या कर रहा था? रो रहा था। सभी छोटे बच्चे उठ के रोते हैं ना, ऐसे ही गोलू भी उठकर रो रहा था। वह गोलू के पास गया। वह कौन? सचिन। उसने उसे गोदी में उठा लिया और चुप कराने की कोशिश करने लगा। कोशिश मतलब आप करते हो बार बार कोशिश करते हो, ट्राई करते हो। मान लो आपसे बोतल का ढक्कन ओपन नहीं हो रहा है तो आप बार बार कोशिश करते हो किसी तरह से ढक्कन खुल जाए, वो होती है कोशिश। माँ भी तो ऐसा ही करती है, उसने सोचा।
पर गोलू था कि चुप होने का नाम ही नहीं ले रहा था, क्योंकि उसको कौन चाहिए थी? उसको माँ चाहिए थी गोलू को। सचिन को लगा कि उसे भूख लगी हो। ये बच्चा बहुत देर तक रोता है, चुप नहीं होता, तो ये हो सकता है ना कि उसको भूख लगी हो। तो सचिन ने सोचा कि गोलू को भूख लगी है। माँ दूध की बोतल तैयार कर गई थी। तैयार करना मतलब दूध बना कर रख जाना, उसमें चीनी डालना, गर्म करना, उसको बोतल में रख कर चले जाना। उसने गोलू के मुंह में दूध की बोतल लगा दी, पर गोलू ने हाथ मारकर बोतल को परे हटा दिया। परे हटाना मतलब दूर कर देना। जैसे आपको कभी भी मम्मा आपको कोई खाने की चीज़ आप उसको हाथ मार के दूर कर देते हो ना, ऐसे गोलू ने उस बोतल को हाथ मारकर खुद से दूर कर दिया। अब सचिन सोच में पड़ गया। वह उसे लोरी सुनाने लगा। अब सचिन ने क्या सोचा कि अब गोलू को चुप कराने के लिए उसको लोरी सुनाएगा। चंदा मामा दूर के, पुए पकाए गुड़ के, आप खाए थाली में, गोलू को दें प्याली में। उसने उसको लोरी सुनाई। बचपन में आप सबने भी सुनी होगी ना ये वाली पोएम। अरे अरे, गोलू तो नहीं मान रहा, अब वह क्या करे? सचिन सोच में पड़ गया। वह झट से गोल गोल घूमने वाला भालू का खिलौना ले आया। आपने देखा ना, एक खिलौना आता है, वो गोल गोल घूमता है, उसमें मंकी भी आता है, कभी इसमें भालू है, मंकी वाला भी आता है। उसमें जब हम चाबी भरते हैं तो गोल गोल घूमता है, वो डांस करता है। उसमें चाबी भरकर उसे दिखाने लगा, पर गोलू को कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। गोलू को क्या चाहिए था? गोलू को माँ चाहिए थी अपनी। वह और जोर से रोने लगा। कौन? गोलू। सचिन कभी दौड़कर बिस्किट बिस्कुट लाता तो कभी पानी। वह किसी भी तरह से गोलू को चुप कराने की कोशिश कर रहा था। कभी कुछ दिखाता तो कभी कुछ, पर सब बेकार। सब बेकार क्यों था बच्चों? क्योंकि गोलू चुप नहीं हो रहा था। तभी उसे एक उपाय सूझा। उपाय मतलब तरकीब, आइडिया। आप बोलते ना, एक आइडिया आया। तो गोलू को भी, सचिन को भी क्या आया? एक आइडिया आया। उसने कंप्यूटर का बटन दबाया और गोलू को उसके सामने बिठा दिया। अब उसने क्या किया? उसने सोचा शायद मैं गोलू को कंप्यूटर दिखाऊं तो वो चुप हो जाए। सामने स्क्रीन पर माँ की तस्वीर थी। तस्वीर मतलब फोटो। गोलू के जन्म पर की गई रिकॉर्डिंग के दृश्य थे। दृश्य मतलब नज़ारे। आप रिकॉर्डिंग करते हो ना फ़ोन से, बर्थडे की, पार्टी की, तो वो क्या थे वहाँ पर गोलू के बर्थडे की रिकॉर्डिंग थी। गोलू माँ की तस्वीर को कंप्यूटर पर देखकर बहुत खुश हो गया। क्या हुआ, गोलू ने जब कंप्यूटर पर अपनी माँ की फ़ोटो देखी तो वह खुश हो गया, क्योंकि वह अपनी माँ को ही तो देखना चाह रहा था।
वह हंस पड़ा और ध्यान से सब कुछ देखने लगा। अब वो क्या कर रहा था? ध्यान से अपने बर्थडे की रिकॉर्डिंग देख रहा था। सचिन ने राहत की सांस ली। राहत की सांस मतलब चैन की सांस ली। तभी दरवाजे की घंटी बजी, मतलब डोर बेल बजी। सचिन ने देखा कि माँ सामने खड़ी थी। माँ ने तुरंत पूछा, गोलू क्या अभी तक सो रहा है? क्योंकि माँ तो गोलू को सोता हुआ छोड़कर गई थी। तभी माँ ने गोलू की हँसी की आवाज़ सुनी। गोलू क्यों हंस रहा था? गोलू तो कंप्यूटर के सामने बैठा हुआ था ना, रिकॉर्डिंग देख रहा था। वो सचिन की ओर देखते हुए बोली, मुझे पता था तुम समझदार हो और अपना काम अच्छी तरह करोगे। मुझे तुम पर गर्व है। सचिन मुस्कुराते हुए माँ से लिपट गया। लिपट गया मतलब माँ से गले मिल गया। कैसी लगी बच्चों स्टोरी? इसी तरह से अगर आपको कभी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी मिले तो आपको भी उसको बहुत अच्छी तरह से कंप्लीट करना है। आपको जितने आइडियाज़ लगा सको आपको लगाने हैं और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी तरह से अच्छी तरह से कवर करनी है।